Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Christmas से रिलेटेड कुछ वॉल हैंगिंग या डोर हैंगिंग। अगर आप क्विक एंड इजी decoration करना चाहते हैं तो इस टाइप के डोर हैंगिंग आप बना सकते हैं। तो ये सारे डोर हैंगिंग मैंने कैसे बनाए हैं तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट door hanging को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आइसक्रीम स्टिक का यूज़ किया है। इन स्टिक्स को हम ऊपर नीचे करके एक साथ फेविकॉल की हेल्प से चिपका लेंगे। एक स्टिक को ऊपर रखेंगे, एक स्टिक को नीचे रखेंगे। इस तरीके से थोड़ा अप एंड डाउन में हम इन सारे स्टिक्स को चिपका लेंगे। तो हमारे डोर हैंगिंग का जो नीचे का बेस है वो आइसक्रीम स्टिक से हमने अभी तक रेडी कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर नॉर्मल एक ब्लैक पेपर की स्ट्रिप ली है, इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और इसको फेविकॉल की हेल्प से चिपका लिया है। और इसी को अब हम फेविकॉल लगा के आइसक्रीम स्टिक पर चिपका लेंगे। और इसको हम स्टिक के ऊपर सीधा नहीं चिपकाएंगे, थोड़ा तिरछा करके चिपकाएंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब स्टिक के बेस को रेडी करने के लिए मैंने नीचे यहाँ पर ये वाइट रंग का वाटर कलर है वो यूज़ किया है और पीछे ताकि स्टिक एक लेवल में रहे तो यहाँ पर मैंने एक पेपर चिपका लिया है, जिससे कि जो हमारे स्टिक हैं वो बार बार निकलेंगी नहीं। अब हम वाइट कलर के वाटर कलर का एक कोट और कर लेंगे, जिससे कि हमारा जो पूरा वाइट कलर अच्छे से रेडी हो जाए। और ऊपर के एरिया में हम ब्लैक कलर करेंगे, इसमें भी मैंने वाटर कलर का ही यूज़ किया है। कलर का प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद इसको हम ड्राई होने के लिए रख देंगे। अब हमारा जो ये ब्लैक और वाइट कलर का पेंट है ड्राई हो चुका है। अब हम सेम उसी तरीके से रेड कलर की स्ट्रिप लेकर उसके ऊपर लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैं आइज़ लगाऊंगी। आइज़ जो रेडीमेड वाली आइज़ आती हैं वो भी आप ले सकते हैं, या फिर आप ब्लैक कलर के पेपर से कट करके भी आइज़ बना सकते हैं। और मैंने यहाँ पर एक छोटी सी रेड कलर की नोज़ लगा दी है। आइज़ को बनाने के लिए यहाँ पर आप ब्लैक कलर की बिंदी का भी यूज़ कर सकते हैं। और मेरे पास ये रेडीमेड स्टार था वो मैंने यहाँ पर लगा दिया। आप चाहें तो स्टार की कटिंग करके भी लगा सकते हैं। और आइज़ के ऊपर जो ये मैंने वाइट रंग के डॉट्स दिए हैं इसमें मैंने वाइटनर का यूज़ किया है। आप चाहें तो वाइट रंग के पेंट का यूज़ भी कर सकते हैं जो वाटर कलर आता है। और यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर से इसमें इसका जो फेस है वो बना दिया है। आप चाहें तो इसको भी ब्लैक कलर के वाटर कलर से बना सकते हैं। और पीछे यहाँ पर मैंने हैंगिंग चिपकाने के लिए वाइट रंग की लेस ली है और उसके ऊपर पेपर लगा दिया है। तो हमारा ये वॉल हैंगिंग बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देखिए इसका फाइनल लुक। सेकंड हम यहाँ पर बना रहे हैं स्नोमैन। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर वाइट रंग के ए फोर साइज़ का पेपर लिया है और इसको छोटी छोटी स्ट्रिप्स में कट करेंगे। इसमें जो चार पट्टियाँ हम निकालेंगे वो लेंथ की तरफ से निकालेंगे और चार पट्टियाँ हम जो निकालेंगे वो विड्थ की तरफ से निकालेंगे। जो स्ट्रिप्स हैं उनको थोड़ा चौड़ा या पतला आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं।
यहाँ पर मैंने वाइट रंग के ए फोर साइज़ के पेपर का यूज़ किया है। आप चाहें तो और किसी कलर के ए फोर साइज़ का पेपर से भी आप इसको बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम सारी स्ट्रिप्स को कट कर लेंगे। कट करने के बाद कुछ ऐसा लुक आपको दिखेगा। चार बड़ी स्ट्रिप्स हैं और चार छोटी। अब इसको हमें कैसे चिपकाना है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसको हम एक साथ फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर एक निशान बन जाएगा। उसी के अकॉर्डिंग हम इनको पूरा एक साथ एक एक करके एक के ऊपर एक चिपका लेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, सेम उसी प्रोसेस को आप फॉलो करते हुए आप पूरा एक सर्कल का लुक लेकर इसको पूरा अच्छे से चिपका लेंगे। फेविकॉल की हेल्प से हम इसको पूरा चिपकाने के बाद बॉल का शेप दे देंगे। जो ऊपर वाला जो एरिया की जो बॉल है वो थोड़े छोटे साइज़ की होगी, जो नीचे वाले एरिया की बॉल है जिससे हम बॉडी बनाएंगे वो थोड़े बड़े साइज़ की होगी। जैसे कि मैं आपको इस बॉल को बनाना बता रही हूँ, सेम उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप जो नीचे की बॉडी की बॉल है वो भी आप वैसे ही बनाएंगे बड़ी स्ट्रिप्स वाली। सारी स्ट्रिप्स को चिपकाने के बाद हमें एक बॉल की शेप मिल जाएगी और इसी तरीके से दूसरी बॉल को भी हम रेडी कर लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। उसके बाद हम यहाँ पर स्नोमैन के हैंड को बनाएंगे। हैंड को बनाने के लिए हम यहाँ पर दो लंबी स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे वाइट रंग की, और जो नीचे के हैंड को बनाएंगे उसके लिए हम यहाँ पर ब्लैक कलर के इस तरह की शेप बना लेंगे और उसको वाइट रंग के जो ऊपर के हैंड है उसमें चिपका लेंगे। तो देखिए हमको एक हैंड की शेप मिल जाएगी। इससे पहले मैंने एक Christmas से रिलेटेड एक वीडियो और बनाई है जिसमें मैंने Christmas ट्री बनाना बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं और वीडियो के एंड में भी आप जाके चेक कर सकते हैं और ऊपर आई बटन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर स्नोमैन के पैर बनाएंगे। इसके लिए मैंने इस टाइप की शेप ली है और इसको हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद इन दोनों जो नीचे के जो जो पैर हैं इनको हम इस तरीके से आपस में चिपका लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर स्नोमैन की बॉडी को इसके ऊपर चिपकाएंगे, जिससे कि स्नोमैन को खड़ा होने के लिए एक अच्छा सा बेस मिल जाएगा, जिससे कि वो अच्छे से स्टैंड कर पाएगा। तो देखिए अभी हमने बॉडी वाले पार्ट को तो कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पर ये हैंड लगा लेंगे। हैंड लगाने के बाद इसमें हम ऊपर की जो बॉडी हमने ऊपर का जो जो छोटा बॉल बनाया था उसको भी हम इसके ऊपर लगा देंगे। दोनों बॉलों पर फेविकॉल लगाने के बाद इसको अच्छे से चिपका लेंगे और इसको ड्राई होने के लिए रख देंगे। उसके बाद आगे हम जो फेस वाला पार्ट है जिसमें हम आइज़ नोज़ बनाएंगे उसको रेडी करेंगे। आइज़ लगाने के लिए हम यहाँ पर एक स्ट्रिप्स कट करके ऊपर यहाँ पर लगा लेंगे उसके फेस वाले पार्ट में। और अब यहाँ पर हम यहाँ पर ब्लैक कलर की आइज़ लगा देंगे। मैंने यहाँ पर रेडीमेड आइज़ का यूज़ किया है, आप चाहें तो ब्लैक कलर के पेपर से भी आइज़ बना सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले वाले वॉल हैंगिंग में आपको बताई थी। उसके बाद अब यहाँ पर हम यहाँ पर ट्रायंगल की शेप में बटन बना देंगे और बीच में ब्लैक कलर से इसी ब्लैक कलर के मार्कर से या फिर आप स्केच पेन ले सकते हैं, उससे डॉट बना देंगे।
तो उसके बाद जो हमारा बॉडी वाला पार्ट है वो लगभग रेडी हो चुका है। अब ऊपर हम यहाँ पर उसकी कैप बनाएंगे। कैप को बनाने से पहले यहाँ पर हम फेस पर रेड कलर की एक नोज़ लगा देंगे। नोज़ लगाने के बाद अब हम यहाँ पर कैप बनाएंगे। कैप की कटिंग कैसे करनी है वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हम कैप का बेस रेडी करेंगे और एक ओवल शेप में हम एक इसको कट कर लेंगे। ब्लैक कलर के पेपर को कट करने के बाद हम ऊपर का हैट बनाएंगे। उसके लिए हम एक पेपर को स्ट्रिप्स में कट करके उसको फोल्ड करके ऐसे फेविकॉल की हेल्प से चिपका लेंगे। उसके बाद हम ऊपर जो हमने ओवल शेप कट किया था उसके ऊपर इसको लगा देंगे। तो देखिए हमारा ये जो ये है हैट बिल्कुल रेडी हो चुका है। एक्स्ट्रा फेविकॉल को हम ब्रश की हेल्प से निकाल देंगे। अब हम इस हैट को उसमें चिपका देंगे और इसको ड्राई होने के लिए रख देंगे। अच्छे से ड्राई होने के बाद अब हम इसको जो आइज़ वाला पार्ट है स्नोमैन का, उसमें जो एक्स्ट्रा पेपर लगा है उसको सीज़र की हेल्प से कट करके निकाल देंगे। तो आप देखिए स्नोमैन का final look. Third wall hanging को बनाने के लिए अगेन मैंने यहाँ पर वाइट रंग के ए फोर साइज़ के पेपर का यूज़ किया है और इसको इस तरीके से फोल्ड किया है, एक बार आगे एक बार पीछे। इस तरीके से पूरे पेपर को हम एक साथ फोल्ड कर लेंगे। पूरा पेपर को फोल्ड करने के बाद हमारे पास एक जो जिगजैग वाला पैटर्न है वो रेडी हो जाएगा। उसके बाद हम इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे और एक निशान बना लेंगे और यहाँ पर इसको हम स्टेपलर की हेल्प से स्टेपल कर देंगे और यहाँ पर भी पूरा एक साथ जॉइंट कर देंगे। इसको आप फेविकॉल से भी कर सकते हैं या फिर इस तरीके से स्टेपलर भी कर सकते हैं जैसे कि मैंने किया है। उसके बाद उसके फेस को बनाने के लिए हम यहाँ पर सर्कल कट करेंगे। मैंने यहाँ पर ये दो सर्कल लिए हैं, एक छोटा और एक बड़ा। जो बड़ा वाला सर्कल है उससे हम फेस बनाएंगे। अभी यहाँ पर हम यहाँ पर बना रहे हैं इसका मफलर। उसको आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैंने इस तरह की शेप का यूज़ किया है। कट करने के बाद जो शेप आपको मिलेगी वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह की शेप कट करने के बाद यहाँ पर जो मैंने एक छोटा सर्कल लिया है उसको हम यहाँ पर बिंडल में यानी कि बीच में चिपका देंगे और जो मैंने ये रेड कलर के पेपर से कट किया था उसको हम यहाँ पर साइड में लगा लेंगे। उसके बाद हम जो ये बड़ा वाला सर्कल हमने कट किया था उसको हम फेस की जगह पर लगाएंगे और उसको रेड कलर को थोड़ा सा कवर करते हुए इस तरीके से चिपका लेंगे। अब हम यहाँ पर आइज़ लगाएंगे। आइज़ के लिए आप रेडीमेड आइज़ भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर जो मैंने ये बटन के लिए यूज़ किया है वो भी मैंने ये ब्लैक कलर का पेपर का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसके लिए यहाँ पर ब्लैक बिंदी का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर रेडीमेड आइज़ आती हैं उनका भी यूज़ कर सकते हैं। ये सब लगाने के बाद आइज़ और नोज़, अब यहाँ पर हम हैट की कटिंग कर लेंगे। हैट को मैंने यहाँ पर बहुत ही सिंपल रखा है और इसको कट करने के बाद इसको हम हैट को भी फेविकॉल की हेल्प से चिपका लेंगे। देखिए तो हमारा लगभग ये स्नोमैन है, ये रेडी हो चुका है। यहाँ पर हम ये वाइट रंग का जो वाइटनर होता है उससे हम इसमें यहाँ पर बटन पर वाइट डॉट दे देंगे और आइज़ पे भी वाइट रंग के डॉट दे देंगे। वाइट रंग के डॉट को आप जो वाइट रंग का वाटर कलर आता है उससे भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने वाइटनर का यूज़ किया है।
अब यहाँ पर मैंने ये ब्लैक कलर का स्केच पेन लिया है, इससे हम अपने स्नोमैन को थोड़ा सा स्माइल दे देंगे और स्माइल देने के बाद ये स्नोमैन बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देखिए स्नोमैन का फाइनल लुक। फोर्थ नंबर के डोर हैंगिंग को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये कार्डबोर्ड का यूज़ किया है और इसको मैंने सर्कल शेप में कट कर लिया है। कट करने के बाद मैंने यहाँ पर ये ऑफ़ वाइट कलर का पेपर लिया है, इसको भी मैंने उसी शेप में कट कर लिया है और उसके ऊपर अब यहाँ पर हम फेविकॉल की हेल्प से इसको पेस्ट कर लेंगे। थोड़ा हल्का सा पेस्ट करेंगे क्योंकि ऊपर से हम उसको थोड़ा सा निकालेंगे अभी। और यहाँ पर हमने जो सेंटा है उसकी थोड़ी सी मूछें बनाई हैं। इसको बनाने के लिए मैंने इस शेप में डबल पेपर को कट कर लिया है। तो इस टाइप की जो मूछें हैं वो हमारी रेडी हो जाएंगी। ये देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से कट हो गई हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये ब्लैक आइज़, आइज़ आप कोई भी ले सकते हैं या फिर रेडीमेड, और ये रेड कलर की नोज़। तो इसको हम कैसे लगाएंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। एक रेड कलर का ए फोर साइज़ पेपर लेने के बाद अब यहाँ पर हम ऊपर का जो उसका हैट है सेंटा का वो बनाएंगे। इस शेप में लेंगे, आप किसी भी शेप में ले सकते हैं, जिसमें कि थोड़ा सा साइड में जो कॉर्नर है वो निकला होना चाहिए। तो हमारी जो ये कैप की शेप है वो आ गई है और इसको हम इसमें लगाकर पेस्ट कर देंगे। तो जो ऊपर का जो कैप वाला पार्ट है वो हमारा रेडी हो जाएगा। ये देखिए, अब यहाँ पर मैं कॉटन का यूज़ करूँगी। कॉटन के ऐसे छोटे-छोटे बॉल्स हम बना लेंगे और बॉल्स को हम बनाने के बाद जो पूरे सर्कल में हैं फेविकॉल की हेल्प से अच्छे से चिपका लेंगे। आज मैंने जो आपको चार डोर हैंगिंग बनाना बताए हैं ये मैंने बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बताए हैं, जिसको कि आपके घर में छोटे बच्चे हैं वो भी बना सकते हैं और बहुत ही सिंपल और इजी हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इनमें से कौन सा जो डोर हैंगिंग आपको सबसे अच्छा लगा है। उसके बाद यहाँ पर हम फेस वाले पार्ट को कंप्लीट कर लेंगे, आइज़ नोज़ और लगाकर बिल्कुल रेडी कर लेंगे। इसको आप इस तरीके से भी रख सकते हैं और अगर आप इसको जो सेंटा की जो लंबी वाली दाढ़ी होती है उस तरीके की शेप में लाना चाहते हैं तो नीचे के पार्ट में और भी थोड़े लंबे तरीके से कॉटन लगा के उसके नीचे के पार्ट को और भी लंबा करके इस तरीके से भी कर सकते हैं। कॉटन को ठीक से लगाने के बाद उसको एक अच्छी सी फिनिशिंग दे देंगे। फिनिशिंग देने के बाद हमारा ये सेंटा बिल्कुल रेडी है। तो आप देखिए इसका फाइनल लुक।